मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में रक्षाबंधन कब है, जानिए दिन व तारीख क्या है, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और पूजन सामग्री क्या है, भद्रा काल कब शुरू होगा, कब समाप्त होगा, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, रक्षाबंधन हर वर्ष सावन माह की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। हिंदू धर्म में यह पर्व भाई बहन के स्नेह और प्यार का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई में राखी बांधती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं ताकि उनका जीवन धन धान्य से भरा रहे और उन्हें किसी भी तरह की कठिनाई का सामना करना ना पड़े। तो वहीं भाई भी उनकी रक्षा के लिए वचन देते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार रक्षाबंधन का त्योहार महाभारत काल से ही मनाया जा रहा है। ऐसी मान्यता है कि महाभारत काल के दौरान चीरहरण के समय भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बहन की रक्षा के लिए उनकी लाज बचाई थी। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। रक्षाबंधन के दिन सुबह भाई बहन स्नान आदि करके भगवान की पूजा करें। इसके बाद रोली, अक्षत, कुमकुम एवं दीप जलाकर पूजा की थाली सजाएं और पूजा की थाली में रंग बिरंगी राखियों को रखकर उनकी पूजा करते हैं। फिर बहनें भाइयों के माथे पर कुमकुम, रोली व अक्षत से तिलक करती है। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में रक्षाबंधन 28 अगस्त दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। राखी बांधने का शुभ मुहूर्त है 28 अगस्त 2026 को सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर पचास मिनट तक रहेगा। राखी बांधने की कुल अवधि होगी तीन घंटे तिरपन मिनट।